उत्तर प्रदेश में खाद की समस्या को लेकर किसानों की जिस तरीके से है, उसको लेकर विपक्ष तो सवाल उठा रहा है, लेकिन अब साफ तौर से कृषक समृद्धि आयोग उत्तर प्रदेश शासन के जो सदस्य हैं कुलजीत सिंह, उन्होंने भी सवाल उठाया है कि मार्केट में किस तरीके से नकली खाद अवेलेबल है जिस पर कार्रवाई होनी चाहिए और खाद की कमी भी है। क्या है पूरा मामला? हमारे साथ कुलजीत सिंह जी मौजूद हैं, जो सदस्य हैं उत्तर प्रदेश कृषक समृद्धि आयोग के। कुलजीत जी, क्या मामला आपने उठाया, क्या सीएम को पत्र लिखा है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगा प्रदेश में खाद की पर्याप्त मात्रा है। हमारे यहाँ पहले से ही स्टोर की गई है, लेकिन समस्या जो नकली खाद की है वो हमारे कानपुर में, इटावा में, अभी फ़िलहाल आगरा में बड़ी भारी मात्रा में वो फैक्ट्री, फर्जी खाद बनाने की फैक्ट्री पकड़ी गई है। ये फैक्ट्रियाँ जो फर्जी खाद बनाते हैं, ये सिर्फ दुकानों में, जो पंजीकृत दुकानों में वहाँ खपत करते हैं, और जो हमारे गोदाम से सहकारी समितियों के लिए जो खादें जाती हैं उसकी संख्या कम हो जाती है, मात्रा समितियों में कम, दुकानों में ज़्यादा हो जाती है। इसको मैं माननीय मुख्यमंत्री जी के और माननीय प्रमुख सचिव को कहना चाहता हूँ कि जो सरकारी पंजीकृत दुकानें हैं वहाँ पर कम से कम मात्रा में खाद जाए और सहकारी समितियों में ज़्यादा से ज़्यादा जाए, क्योंकि जहाँ भी अभी मैं कन्नौज में भ्रमण गया था तो वहाँ मैंने देखा कि समितियों में दो दिन में ख़त्म हो जा रही है और भंडारण में दो दो ट्रक है। तो ये जो भंडारण करते हैं ये पंजीकृत दुकानें करते हैं और उन्होंने अपनी क्षमता को अधिकारियों को लेकर के क्षमता दूनी तीन गुनी कर ली, अब चार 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 छः छः ट्रक स्टोर में है, बगल में सहकारी समिति नहीं है। तो हम महाराज जी से यही कहेंगे कि सहकारी समितियों में पर्याप्त खाद जाए ज़्यादा से ज़्यादा और दुकानों में कम से कम जाए, जिससे
क्यों नहीं जा पा रही है सहकारी समितियों में खाद और दुकानों में क्यों रुक जा रही है?
अब इसमें कुछ ना कुछ वो गड़बड़ी करते हैं ये दुकानदार, ये लोग ले दे करके अपना पहले से बुक करा लेते हैं, पैसे तो समितियां भी दे दी। उत्तर प्रदेश सरकार ने समितियों की क्षमता, आर्थिक रूप से जो क्षमता वो दूनी कर दी है, पहले जितनी थी उससे दूनी क्षमता की है और पर्याप्त मात्रा में ये खाद ला सकते हैं। अधिकारियों को थोड़ा एक्टिव होना पड़ेगा, संज्ञान में लें कि जैसे मंडल आयुक्त हैं, जिला अधिकारी हैं, ये पहले अधिक से अधिक हमारी खाद समितियों को भेजें और इनको कम से कम देने का काम करें, भ्रष्टाचार रुक जाएगा और किसानों की समस्या रुक जाएगी। यही सुझाव को लेकर के आज मैं लोकभवन जा रहा हूँ माननीय मुख्यमंत्री जी को।
साफ तौर से जो खाद है वो कहीं ना कहीं किसानों को मिल भी नहीं पा रही है और ऐसे में वो भी कह रहे हैं कि खाद उपलब्ध कराई जाए, तो आखिर ये खाद कहाँ पर कम हो जा रही है, क्यों नहीं मिल पा रही है, उसके लिए क्या आप सरकार से बात?
देखिए, खाद हमारी पर्याप्त, मैंने फिर कहा पर्याप्त खाद है, लेकिन उसका डिस्ट्रीब्यूशन जो जनपद स्तर से समितियों तक है उसमें कुछ गड़बड़ी है और गड़बड़ी करने वाले यही दुकानदार हैं। ये भारी मात्रा में इन्होंने अपनी अधिकारियों से क्षमता बढ़वा ली, जैसे चार ट्रक की थी तो छः ट्रक करा लिए, तो उसमें ये छः छः ट्रक, आठ आठ ट्रक ये अपने गोदामों में स्टोर कर रहे हैं और उसको हम अवैध भी नहीं कह सकते हैं चूँकि क्षमता सरकार ने ही दी है। तो ये हम रिक्वेस्ट करेंगे कि सरकारी जो दुकानें पंजीकृत हैं उनमें कम से कम खाद दी जाए, सहकारी समितियों में ज़्यादा से ज़्यादा दी जाए। इससे हमारी लंबी लाइन किसानों को नहीं लगेगी और आलू क्षेत्र में मैनपुरी
क्या सरकारी समितियों में जो किसान जाता है वो इन पंजीकृत दुकानों पर नहीं जा पाता या अंतर क्या है?
देखिए, सहकारी समितियों में जो खाद जाती है, एक दो ट्रक जाती है, एक दो दिन में खत्म हो जा रही है। आज अखबार अमर उजाला में दिया है कि रात भर
नहीं, किसान क्यों नहीं जा पाता है सरकारी दुकानों पर? वहाँ से भी ले सकता है।
नहीं, सहकारी समितियां कभी मूल्य से अधिक नहीं देती और उनमें फर्जी खाद नहीं आती, ये गारंटी है हमारी सरकारी दुकानें हैं। और ये जो पंजीकृत दुकानें हैं जो खाद की लाइसेंस लेके बेच रहे हैं, इनके यहाँ आप कहिए कि ये जो ये मार्केट में जो फर्जी खादें आती हैं खपत का केंद्र हो जाती हैं। तो हम इस पे अंकुश लगाने के लिए निवेदन करेंगे माननीय जी से, मुख्यमंत्री जी से कहेंगे दुकानों में कम से कम खाद जाए, जहां भ्रष्टाचार ना हो, स्टोरेज ना हो, समितियों में अच्छी तरीके से किसानों को मिल सकेगी।
तो कुलजीत सिंह जी साफ तौर से इन्होंने एक पत्र भी लिखा है सीएम योगी आदित्यनाथ को, और मानना यही है कि जो दुकानों पर खाद जा रही है सरकारी समितियों में नहीं पहुंच पा रही है, जिसकी वजह से किसानों को भी कहीं ना कहीं खाद कम मिल रही है। और दूसरी तरफ जो दुकानों पर खाद जा रही है, जहां पर पहुंच रही है, वहां पर नकली खाद भी पहुंच जा रही है, जिससे स्टॉक बढ़ जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो खाद की समस्या को लेकर आयोग सीएम योगी आदित्यनाथ को पत्र लिख रहा है, दूसरी तरफ विपक्ष भी लगातार सरकार को घेर रहा है। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के नेता हैं अनुराग भदौरिया। अनुराग जी, खाद को लेकर लगातार अखिलेश जी भी ट्वीट कर रहे हैं, डिम्पल जी भी ट्वीट कर रही हैं, आ, क्या कहेंगे इस खाद की?
देखिए, हम तो कह रहे हैं खाद के बारे में आवाज़ दे रहे हैं, सरकार तो नहीं सुन रही है ना, सरकार सो रही है। सरकार को किसानों की चिंता कहाँ है? सरकार तो धन्ना सेठों की चिंता करती है ना, किसानों की चिंता कर रही होती तो आज किसान इतनी आ, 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 किसानी की दुर्दशा क्यों हो रही होती? एमएसपी की गारंटी नहीं मिल रही है, उनकी लागत की कीमत नहीं मिल रही है, डीओपी से खा देख रहे हो खाद की उनको नहीं मिल रही है, खाद की किल्लत है, खाद के लिए मारा मारी है, लाइन में खड़े हैं फिर भी नहीं मिल रही है। तो कहीं ना कहीं कुछ तो चल रहा है ना। अब क्या चल रहा है ये आप भी जानते हो कि कहीं ना कहीं कहीं खाद मिल भी रही तो कम होती हो जाती है, उसमें कट लग जाता है, और, और अगर कट नहीं है तो खाद भी नहीं मिल रही है। सवाल है कि खाद जा कहाँ रही है भैया? जो खाद किसानों को मिलनी चाहिए थी वो खाद कहाँ जा रही है? वो कहीं किसी गोदाम में तो नहीं जमा हो रही है? ये पता लगाने की ज़रूरत है।
धन्यवाद। समाजवादी पार्टी नेता के साफ तौर से मालूम है अगर खाद की कमी हो रही है तो आखिर वो खाद कहाँ जा रही है, किसी गोदाम में तो जमा नहीं हो रही है। इसके पीछे भी कई सवाल हैं और बीजेपी को, उत्तर प्रदेश सरकार को इसका जवाब देना चाहिए। लखनऊ से कैमरा पर्सन संजय सिंह के साथ आशीष श्रीवास्तव, Aaj Tak.